महाराष्ट्र के nagpur की भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ता सना खान की हत्या के मामले में एक नया मोड़ सामने आया है। इस हत्याकांड के छह महीने के बाद मोबाइल और लैपटॉप बरामद किया गया है और ये दोनों चीजें इस हत्याकांड के मुख्य आरोपी पप्पू साहू के पुराने घर पर मिली हैं। यह वही जगह है जहां पप्पू साहू की मां रहती है। इसके साथ ही पुलिस ने कोर्ट से पॉलीग्राफिक टेस्ट की मांग भी की है। इससे पहले कोर्ट ने इस टेस्ट को नकार दिया था, लेकिन एक बार फिर पुलिस ने इस मामले में कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। दरअसल ये पूरा मामला nagpur बीजेपी के सक्रिय कार्यकर्ता सना खान से जुड़ा है, जिसके मध्य प्रदेश के जबलपुर में अमित उर्फ पप्पू साहू के साथ एक ढाबे में पार्टनरशिप थी। इसी सिलसिले में एक अगस्त को सना खान उससे मिलने के लिए जबलपुर गई थी और तब से लापता थी। सना खान की गुमशुदगी की रिपोर्ट nagpur के मानकापुर पुलिस थाने में दर्ज की गई थी। इसके बाद nagpur पुलिस ने सना खान की खोज शुरू की। इसमें पता चला कि सना के पार्टनर अमित साहू ने ही हत्या की है। इसके बाद nagpur पुलिस ने अमित को जबलपुर से ही गिरफ्तार किया। अमित ने भी हत्या की बात कबूली है। इसके साथ उसके पांच साथियों को भी पुलिस ने गिरफ्तार किया था, लेकिन अभी तक इस मामले में सना खान का शव नहीं मिला है।
सना खान मर्डर केस में और उनका और दो ऑफेंस मानकापुर पुलिस स्टेशन में रजिस्टर किए गए हैं। उनमें जो मेन एक्यूज है अमित शाहू उर्फ पप्पू, उसके अगेंस्ट और एक ऑफेंस रजिस्टर था, उसमें हमने प्रोडक्शन वारंट के तहत उनको ट्रांसफ़र किया है और वो अभी पीसीआर में है, पाँच तारीख तक वो पीसीआर में रहेगा। उसके जो इन्वेस्टिगेशन में है, जो उनका पुराना घर है जहाँ उसकी माँ रहती है, वहाँ से हमको एक मोबाइल और लैपटॉप मिला है। जो मोबाइल इस ऑफेंस में यूज़ किया है या नहीं किया है या सना खान का है या नहीं है, वो इन्वेस्टिगेशन में पता चलेगा। उसमें हमने फिर से एक एप्लीकेशन मूव किया है जो लाई डिटेक्टर, लाई डिटेक्टर यानी पॉलीग्राफ टेस्ट उसको कहते हैं। उसको हम जो कोर्ट में मूव करेंगे, कोर्ट उस पर ये करके रिपोर्ट देके कोर्ट में जब उनकी परमिशन मिल जाएगी उसके बाद वो टेस्ट हो जाएगा।
कैमरा पर्सन अखिलेश के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट INBCN NEWS के लिए।